अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। Qanoondan के केस लॉ बुलेटिन के एपिसोड नंबर थ्री में आप सबको खुश आमदीद। तो आइए पहली जजमेंट की जानिब चलते हैं।
Supreme Court of Pakistan, Criminal Petition number 537 of 2021, Sajjad Hassan versus the State. ये पिटिशन Supreme Court के सामने 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 185(3 के अंडर पेश की गई। इस केस में कोर्ट के सामने मेन इशू ये था कि क्या एक मर्डर केस में pre-arrest bail डिसाइड करते वक्त केस के merits को डिस्कस किया जा सकता है। इस केस के फैक्ट्स कुछ यूँ है कि पिटिशनर मर्डर विक्टिम के घर उनसे मिलने गए। इस मुलाकात के दौरान एक थर्ड पार्टी ने विक्टिम के घर आकर उन पर दो गोलियां चलाई। इन इंजरीज की वजह से विक्टिम की डेथ हो गई। अब इनिशियली पिटिशनर को एफआईआर में एक विटनेस के तौर पर रिपोर्ट किया गया, लेकिन एक साल बाद विक्टिम की बहन ने एक स्टेटमेंट दी और कहा कि पिटिशनर ने ही उनके भाई का कत्ल किया है। इस वजह से पिटिशनर पर मर्डर का केस बन गया और उन्होंने pre-arrest bail की पिटिशन दायर की। Supreme Court में अपना फैसला देते हुए जस्टिस सैयद मज़हर अली नकवी ने ये एक्सप्लेन किया कि एक इंडिविजुअल की right to liberty and freedom बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक कोर्ट का ये एम होता है कि वो केस को जस्टली और फेयरली डिसाइड करे, लेकिन साथ ही साथ कोर्ट का ये फ़र्ज़ भी है कि वो फॉल्सली अक्यूज्ड लोगों को पनिशमेंट से बचाए। सुपीरियर कोर्ट्स ने इन्हीं प्रिंसिपल्स को मद्देनज़र रखते हुए पुराने केसेस में pre-arrest bail के स्कोप को एक्सटेंड कर दिया था और फेयर डिसीजन मेकिंग इंश्योर करने के लिए court pre-arrest bail decide करते वक्त भी केस के merits को देख सकता है। इस केस में मर्डर होने में और विक्टिम की बहन की स्टेटमेंट आने में एक साल का अनएक्सप्लेन्ड डिले था। इस वजह से ये मर्डर केस वीक था और पिटिशनर को pre-arrest bail ग्रांट कर दी गई।
Muhammad Javed Iqbal against Rao Shahzeb and three others. Appellant ने नाबालिगों के लिए जायदाद के हवाले से फ़रोख्त के मुआहिदे की स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए एक मुकदमा दायर किया, जिसमें दावा किया गया कि नाबालिगों की माँ ने फ़रोख्त करने के लिए गलत मुआहिदा किया है। उसने रजिस्टर्ड सेल डीड के ज़रिए अपेलेंट के हक़ में ज़मीन मुंतकिल कर दी। रिस्पोंडेंट नंबर वन ने अपने भाइयों, बहन, वालिदा और अपेलेंट के ख़िलाफ़ ऐलान के लिए मुकदमा भी कायम किया और मुतनाज़ा मुआहिदे की कानूनी हैसियत पर सवाल उठाया। अब कोर्ट के सामने सवाल ये था कि क्या कोई माँ अपने नाबालिग बच्चों की जायदाद उनके पर्सनल प्रॉपर्टी की legal guardian हुए बगैर फ़रोख्त करने का मुआहिदा कर सकती है, और दूसरा ये कि guardian के फ़राइज़ क्या हैं। कोर्ट ने कहा कि अब तक ये मुहम्मदन कानून की बुनियाद पर तयशुदा असूल हैं कि नाबालिग की माँ अपने नाबालिग बच्चे की जायदाद से निपटने के लिए नेचुरल guardian नहीं है। वो सेक्शन 361 के लिहाज से उसकी डिफेक्टो guardian हो सकती है और नाबालिग बच्चे की जायदाद के बारे में कोई लेन देन करने का इख्तियार नहीं रखती, और एक डिफेक्टो guardian महज़ नाबालिग शख्स और जायदाद का मुहाफ़िज़ होता है। guardian के फ़राइज़ के हवाले से कोर्ट ने कहा कि गार्डियनशिप एक कानूनी अमल है जो उन अफराद की हिफाजत के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो बचपन या माजूरी की वजह से अपनी फ़लाह बहबूद की देखभाल करने से कासिर हैं।
अदालत एक ऐसे फ़र्द की देखभाल के लिए legal guardian मुकर्रर करती है जिसे वार्ड कहा जाता है, जिसे ख़ुसूसी तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत होती है। मुख्तसरन guardian का हर अमल माइनर के बेहतर मुफाद में होना चाहिए, ना कि दूसरी सूरत में।
Lahore High Court, Writ Petition 4399 of 2017, Muhammad Farooq versus Member Board of Revenue Punjab. ये case Lahore High Court Bahawalpur bench के सामने एक रिट पिटिशन के तौर पर पेश किया गया। इस केस में High Court के सामने मेन इशू ये था कि जब किसी गवर्नमेंट स्कीम के नीचे पिटिशनर को लैंड अलॉट हो, क्या उन्हें ये कहकर प्रोप्राइटरी राइट्स से महरूम किया जा सकता है कि ये लैंड तो अब प्रोहिबिटेड जोन में फॉल करती है? इस केस के फैक्ट्स कुछ यूँ थे कि पिटिशनर्स के प्रीडिसेसर्स इन इंटरेस्ट को 1961 में ट्यूबवेल सिंकिंग स्कीम के अंडर कुछ लैंड अलॉट की गई। अलबत्ता 1968 में डेप्यूटी कमिश्नर ने ये लैंड फिर गवर्नमेंट को दे दी। 1976 में पिटिशनर ने Lahore High Court से रुजू किया और एक रिट पिटिशन के ज़रिए ये लैंड दोबारा अपने नाम करवा ली, लेकिन 1979 में डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने दूसरी दफ़ा ये लैंड गवर्नमेंट को दे दी। अब पिटिशनर ने एक और केस फाइल किया और ये लैंड फिर अपने नाम करवाई, लेकिन 2002 में कलेक्टर ने तीसरी दफ़ा ये लैंड गवर्नमेंट के हवाले कर दी। इस दफ़ा कलेक्टर ने ये वजह दी कि ये एरिया तो अब गवर्नमेंट के प्रोहिबिटेड जोन में फॉल करता है और इस पर तो पिटिशनर को प्रोप्राइटरी राइट्स ग्रांट हो ही नहीं सकती। मौजूदा रिट पिटिशन में कलेक्टर के इस फैसले को और इस रीजनिंग को चैलेंज किया गया। जस्टिस सफदर सलीम शाहिद के मुताबिक कलेक्टर इस लेट स्टेज पर पिटिशनर को ये कहकर प्रोप्राइटरी राइट्स डिनाई नहीं कर सकते कि ये लैंड प्रोहिबिटेड जोन का हिस्सा है। ये पॉइंट बहुत सालों तक गवर्नमेंट ने किसी भी फॉरम पर रेज नहीं किया और ये चीज़ अलॉटमेंट के वक्त डिसाइड होनी चाहिए कि प्रोहिबिटेड जोन का स्कोप क्या है। जब ज़मीन किसी को अलॉट कर दी जाए तो ऐसी सबसीक्वेंट रीजनिंग या मेजरमेंट पिटिशनर को उनके राइटफुल हक से दूर नहीं रख सकती।
नाहीद शाहिद एक्सेट्रा अगेंस्ट मोहम्मद तारिक। इस केस में प्लेंटिफ ने आबाई जायदाद के तोहफ़े को अपने भाई जो कि डिफेंडेंट थे उनके हक़ में चैलेंज किया कि ये जाली है। अब कोर्ट के सामने सवाल ये था कि तोहफ़े के ज़रिए जब औरतों को विरासत के उनके हक़ से महरूम कर दिया गया हो तो ट्रांजैक्शन की वैलिडिटी को साबित करने की कानूनी ज़िम्मेदारी किस पर है। कोर्ट ने फ़ैसला सुनाया कि ये अच्छी तरह से तयशुदा कानून है कि बेनिफिशरी पर यह ज़िम्मेदारी आयद है कि वो ट्रांजैक्शन की वैलिडिटी को साबित करे, ख़ास तौर पर जहां ख़वातीन को उनके विरासत के जायज़ हकूक़ से परपोर्टेड गिफ्ट डीड के ज़रिए महरूम किया गया हो।
Lahore High Court, Criminal Miscellaneous Number 1600B of 2021, Malik Osama bin Tahir Awan versus the State.
इस केस में पिटिशनर ने सीआरपीसी के सेक्शन 498 के नीचे pre-arrest bail की पिटिशन दायर की। हाई कोर्ट के सामने मेन इशू ये पेश किया गया कि pre-arrest bail decide करते वक्त लफ्ज़ मैलाफाइड को किस तरह इंटरप्रेट करना चाहिए और क्या इस फ्रेज की कोई फिक्स्ड डेफिनेशन है। ये डेफिनेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर पिटिशनर के खिलाफ केस मैलाफाइड पर बेस्ड हो तो उसे रिलीफ के तौर पर pre-arrest bail ग्रांट की जा सकती है। इस केस के फैक्ट्स कुछ यूँ है कि मोहम्मद तलहा नामी एक शख्स अपने दोस्तों के साथ मोटरसाइकिल पर ट्रैवल कर रहे थे जब एक वाइट कलर की गाड़ी उनकी बाइक से कोलाइड कर गई। मोहम्मद तलहा इस कोलिजन में सफ़र की गई इंजरीज की वजह से फौत हो गए और उनके दूसरे फ्रेंड्स शदीद ज़ख्मी हुए। इनिशियली पीपीसी के सेक्शन 279, 337 और 427 के अंडर अनआइडेंटिफाइड पर्सन्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई क्योंकि गाड़ी के ड्राइवर को आइडेंटिफाई नहीं किया जा सका। अलबत्ता कुछ देर बाद एक्सीडेंट में ज़ख्मी होने वाले एक दोस्त के मुताबिक पिटिशनर ने जानबूझकर उनका पीछा किया और डिलिबरेटली उनके बाइक के साथ कोलिजन की। इस नई स्टेटमेंट की वजह से पिटिशनर को कत्ल अम्द के लिए अक्यूज़ किया गया। Lahore High Court ने pre-arrest bail decide करते वक्त ये क्लैरिफाई किया कि एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी फॉर्म ऑफ रिलीफ है जो कि पुलिस की पावर टू अरेस्ट को चेक में रखता है और अक्यूज की राइट ऑफ लिबर्टी को प्रोटेक्ट करता है। लफ्ज़ मैलाफाइड की कोई भी फिक्स डेफिनेशन नहीं है और इसे हर केस के फैक्ट्स पर ही डिटरमिन किया जाता है। इस केस में ये फैक्ट कि एफआईआर इनिशियली अनआइडेंटिफाइड शख्स के खिलाफ दर्ज की गई और पिटिशनर का नाम काफ़ी देर बाद दिया गया, जबकि इंजर्ड विक्टिम की हालत ही नहीं थी कि वो कोई रिलायबल स्टेटमेंट दे सकते। इस बात को प्रूव करती है कि पिटिशनर पर सिर्फ कत्ल का केस बनाने के लिए ये एविडेंस पेश की गई। ये एविडेंस रिलायबल नहीं थी और पिटिशनर को pre-arrest bail ग्रांट कर दी गई।
Mohammad Tanveer against the State etcetera. Petitioner ने गिरफ्तारी के बाद सेक्शन 302 पीपीसी के तहत मेरिट के साथ साथ ट्रायल के इख्तिताम में कानूनी ताख़ीर की बुनियाद पर ज़मानत मांगी। अब सवाल ये था कि क्या कानूनी ताख़ीर की बुनियाद पर उसकी ज़मानत की दरख्वास्त पर गौर करते हुए बच्चे को मुलज़िम करार देने की मुद्दत को ऐसे नाबालिग से मंसूब किया जा सकता था? जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम एक्ट 2018 का सेक्शन 5 सब सेक्शन 6 ये फ़राहम करता है कि नाबालिग को ज़मानत पर रिहा करने का हक हासिल होगा अगर उसे मुसलसल छः माह से ज़ायद अरसे तक हिरासत में रखा गया हो, जबकि उसका ट्रायल मुकम्मल ना हुआ हो और जब तक कि ताख़ीर नाबालिग के एक्ट या ओमिशन से हुई हो। बच्चे को नाबालिग करार देने के लिए इस तरह की दरख्वास्त को फ़ैसला करने में जो अरसा इस्तेमाल किया जाता है उसे नाबालिग से मंसूब नहीं किया जा सकता अगर उसने ताख़ीर में हिस्सा नहीं लिया, क्योंकि ये एक प्रोसीजरल डिले है और किसी को भी किसी कानूनी हक से महरूम नहीं किया जा सकता।
Lahore High Court writ petition number 132.
2489 of 2018, Munir Ahmed versus Hasan Hussain. इस केस में हाई कोर्ट के सामने मेन इशू ये था कि अगर एक केस में लिमिटेशन का इशू रेज किया जाए जिसमें लॉ और फैक्ट्स दोनों के क्वेश्चंस इन्वॉल्व हो, तो क्या ऐसे लिमिटेशन के इशू को प्रिलिमिनरी स्टेज पर डिसाइड करना चाहिए या ट्रायल स्टेज पर? और अगर इस इशू को ट्रायल पर डिसाइड किया जाए तो क्या ये पिटिशनर की राइट्स को प्रेजुडिस करता है? इस केस के फैक्ट्स कुछ यूँ थे कि रिस्पोंडेंट्स ने स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए एक सूट फाइल किया था। उनके मुताबिक पिटिशनर्स ने उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया और उन्होंने कंसिडरेशन भी पे कर दी, लेकिन पिटिशनर ने अपनी side of the contract fulfil नहीं की। पिटिशनर ने फिर सीपीसी के ऑर्डर सेवन रूल टू डी के नीचे एक application for setting aside of plaint file की, क्योंकि उनके हिसाब से ये सूट टाइम बार्ड था। अग्रीमेंट 1998 में एग्जीक्यूट हुआ था और लिमिटेशन एक्ट 1908 के आर्टिकल 115 के मुताबिक सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस की लिमिटेशन तीन साल है, जबकि ये सूट 2009 में फाइल किया गया, अग्रीमेंट के कुछ 11 साल बाद। जस्टिस आबिद हुसैन चट्ठा ने इस पिटिशन को रिजेक्ट करते हुए कहा कि जब लिमिटेशन का इशू फैक्ट्स और लॉ दोनों को इन्वॉल्व करे तो इसे एविडेंस के बगैर डिसाइड नहीं किया जा सकता। इस केस में पिटिशनर ने खुद ही अग्रीमेंट की वैलिडिटी और एग्जीक्यूशन को चैलेंज किया था और ये पॉइंट्स लिमिटेशन के पॉइंट से डायरेक्टली लिंक्ड थे। इन इश्यूज़ को डिटरमिन करने के लिए एविडेंस लीड करना बहुत ज़रूरी था, इसीलिए लिमिटेशन वाले आर्ग्यूमेंट की बेसिस पर सूट को प्रिलिमिनरी तौर पर डिसमिस नहीं किया गया। लिमिटेशन के इशू को ट्रायल स्टेज पर डिसाइड करने से पिटिशनर की राइट्स नेगेटिवली प्रेजुडिस नहीं होती, क्योंकि पिटिशनर के पास भी ये मौका था कि वो एविडेंस लीड करे और अपने पॉइंट को प्रूव करे।
Irfan alias Imran against the State and another. Appellant ने फौरी अपील के ज़रिए सेक्शन 376 पीपीसी के तहत अपनी सज़ा पर एतराज़ किया। कोर्ट के सामने सवाल पेश हुआ कि क्या किसी भी शख्स के लिए अदालत में बतौर गवाह पेश होना और गवाही देना क्या ज़रूरी शर्त है और डीएनए टेस्ट किस हद तक इन्हिसार किया जा सकता है। कोर्ट ने कहा कि कानून शहादत की दफ़ात की वाज़ेह जांच पड़ताल से पता चलता है कि किसी भी शख्स के लिए अदालत में बतौर गवाह पेश होना और गवाही देने के लिए लाज़मी शर्त है कि इसके पास सवालात को समझने की सलाहियत और अकल हो और उसका अकली जवाब देने के काबिल भी हों। रैशनैलिटी टेस्ट पास करना होता है और ये अमल जो हमारे दायरा इख्तियार में वक्त के साथ तैयार हुआ है, इसके लिए गवाह के शवाहिद रिकॉर्ड करने से पहले प्रिजाइडिंग जज के ज़रिए किया जाना चाहिए। जहाँ तक डीएनए टेस्ट की बात रही तो ये मुल्क की आला अदालतों का मुस्तकिल नज़रिया है कि डीएनए टेक्नोलॉजी एक आला दर्जे के एतमाद के साथ मुजरिम की शनाख्त का ज़रिया है। डीएनए टेस्ट को इसकी साइंसी दुरुस्तगी और नतीजा खेज़ी की वजह से एक गोल्ड स्टैंडर्ड समझा जाता है।
Sindh High Court, Constitutional Petition number D three two one six of two thousand twenty one, Badr Expo Solutions versus Federation of Pakistan. इस केस के फैक्ट्स कुछ यूँ है कि Trade Development Authority of Pakistan को दुबई एक्सपो 2020 में लगाए जाने वाले Pakistan पवेलियन की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई। इस सिलसिले में अथॉरिटी ने एक प्रोक्योरमेंट प्रोसेस स्टार्ट किया, जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज़ को अपने प्रपोजल्स पेश करने के लिए और ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए इनवाइट किया। सिर्फ वही इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज पार्टिसिपेट कर सकती थी जो कि यूएई में रजिस्टर्ड थी और उनकी Pakistan में किसी इवेंट मैनेजमेंट कंपनी के साथ पार्टनरशिप या अफिलिएशन थी। इस ऑक्शन में काफ़ी कंपनीज़ ने अपने प्रपोजल्स पेश किए, जिनमें से एक कंपनी बीएसएल थी। अलबत्ता इवैल्यूएशन रिपोर्ट में रिक्वायर्ड मार्क्स हासिल ना करने की वजह से अथॉरिटी ने बीएसएल के प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया और ये कॉन्ट्रैक्ट किसी और कंपनी को दे दिया गया। अब पिटिशनर डायरेक्टली ऑक्शन में इन्वॉल्व नहीं थे, लेकिन वो बीएसएल कंपनी के पाकिस्तानी अफिलिएट या पार्टनर थे। पिटिशनर के मुताबिक अथॉरिटी की जानिब से कंडक्ट किए जाने वाले सारे प्रोक्योरमेंट प्रोसेस को सेट असाइड कर देना चाहिए। उन्होंने अलेज किया कि ये प्रोक्योरमेंट प्रोसेस ट्रांसपेरेंट नहीं था और अथॉरिटी ने बीएसएल के प्रपोजल को रिजेक्ट करने की कोई भी एडिक्वेट वजह नहीं दी थी। इसके अलावा अथॉरिटी की ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी ने भी बीएसएल की कंप्लेन को सीरियसली नहीं लिया और इस कमेटी की कॉम्पोजिशन लॉ के मुताबिक नहीं थी। सिंध हाई कोर्ट ने इस पिटिशन को रिजेक्ट करते हुए कहा कि कोर्ट किसी भी गवर्नमेंट अथॉरिटी के फैसले को उसके मेरिट्स या सब्सटेंस पर जज नहीं कर सकता। वो सिर्फ ये देख सकता है कि क्या इस फैसले तक पहुंचने में प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो किया गया, और वो भी तब जब कोई पब्लिक इंपॉर्टेंस का इशू रेज किया जाए। इस केस में सिर्फ बीएसएल खुद ही ट्रेड अथॉरिटी के डिसीजन को चैलेंज कर सकता था, क्योंकि पिटिशनर तो ऑक्शन में इन्वॉल्व ही नहीं थे। ना ही इस केस में पिटिशनर किसी प्रोसीजरल इरेगुलरिटी को आइडेंटिफाई कर सके, क्योंकि ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी की कॉम्पोजिशन लॉ के मुताबिक ही थी। कोर्ट सिर्फ इस बेसिस पर प्रोक्योरमेंट प्रोसीडिंग्स को वॉइड डिक्लेयर नहीं कर सकता था कि पिटिशनर के ओपिनियन में बीएसएल का प्रपोजल बेस्ट था और उसे ही सिलेक्ट होना चाहिए था। इस वजह से ये पिटिशन रिजेक्ट कर दी गई।
Mian Zahid Daulatana against Begum Tehmina Daulatana etcetera. Appellant one को मेंटल हेल्थ ऑर्डिनेंस 2001 के तहत अपनी माँ की जायदादों का guardian और मैनेजर मुकर्रर किया गया था। अपेलेंट टू ने अपने भाई के ख़िलाफ़ अपने फ़राइज़ की तकमील के साथ साथ असासों में गबन और गलत इस्तेमाल की बुनियाद पर एक दरख्वास्त दायर की कि इसे हटाया जाए। अपेलेंट ने इस दावे के साथ केस निमटने के लिए दरख्वास्त दायर की कि इसकी वालिदा की मियाद ख़त्म हो चुकी है और उसकी मौत के बाद प्रोटेक्शन कोर्ट को इस मामले को आगे बढ़ाने का कोई इख्तियार नहीं है, क्योंकि मज़कूरा कार्रवाई ख़ुद ब खुद ख़त्म हो जाती है। अब सवाल ये था कि क्या ज़हनी तौर पर माज़ूर शख्स की मौत के बाद ज़हनी तौर पर माज़ूर शख्स के असासों और जायदादों की गार्डियनशिप से निकलने वाली तमाम कार्रवाइयाँ मुअत्तल हैं?
ज़हनी तौर पर माज़ूर शख्स के असासों की तहवील एक मुक़द्दस अमानत है और guardian पर सख्त ज़िम्मेदारी आयद की जाती है कि वो दुरुस्त अकाउंट्स को बरकरार रखे। लिहाजा ज़हनी तौर पर माज़ूर शख्स की मौत की वजह से उसके असासों और जायदादों की गार्डियनशिप से निकलने वाली तमाम कार्रवाइयाँ ख़त्म नहीं होती हैं। और इसके साथ आज का बुलेटिन यहीं ख़त्म होता है। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह अगले हफ्ते। Thank you.